नमस्कार, जय हिंद। Study Bharat में आपका हार्दिक स्वागत है। सो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, क्योंकि इसमें हम बात करने वाले हैं UGC NET exam 2023 के बारे में, जो कि होने वाला है MAY/JUNE में। तो पूरा वीडियो देखते रहिए, लेकिन उस पहले आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट। आपको UGC NET paper 1 में सबसे बेस्ट स्कोर करना है, 50 में से 45 प्लस क्वेश्चन सही करने हैं। तो आ गया है PAPER 1 का सिलेक्शन वाला बैच, जो कि स्टार्ट होने वाला है 14 नवंबर से। सो एडमिशन ओपन हो चुका है। इसकी कॉस्ट है 1999, लेकिन आप इसे 5 इजी इंस्टॉलमेंट में पे कर सकते हैं। इनकी 400 पर मंथ में पे कर सकते हैं। इस कोर्स की वैलिडिटी होगी 1 साल की। इसमें आपको PAPER 1 का कंप्लीट कोर्स करवाया जाएगा, 10 यूनिट का video, PDF notes, weekly test, monthly test, online test सब कुछ आपको दिया जाएगा। तो जल्दी से इस नंबर पे कॉन्टैक्ट व्हाट्सअप करिए। आपको लिखना है PAPER 1 सिलेक्शन वाला बैच और साथ में डाउनलोड करिए study Bharat mobile app. Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज ही ज्वाइन करिए, अभी ज्वाइन करिए, अपनी तैयारी को बेस्ट बनाइए। देखिए अभी आपका UGC NET का रिजल्ट आ चुका है। अभी बारी है दिसंबर 2022 के सेशन की कि वो कब तक आएगा, क्योंकि देखिए बहुत सारे बच्चे इस बार पास हुए हैं, बहुत सारे बच्चे फेल भी हुए हैं, तो उनको नेक्स्ट अटैम्प्ट देना है। जो बच्चे फेल हो चुके हैं उनको नेक्स्ट अटैम्प्ट देना है। जो बच्चे असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए क्वालिफाई हुए हैं उनको जेआरएफ देना है। और काफ़ी बच्चे न्यू हैं जिनको फर्स्ट अटैम्प्ट देना है UGC NET का, तो वो वेट कर रहे हैं कि दिसंबर 2022 कब आएगा। देखिए आपको मैं यहाँ पे बता दूँ, अभी हमारे सेशन पेंडिंग है दिसंबर 2022 का, अभी है नवंबर मंथ, ठीक है। तो ऐसा पॉसिबल नहीं है कि अगले महीने का जो EXAM है अगले महीने ही हो जाए, क्योंकि देखिए जब भी आपका फॉर्म निकलता है, एक महीने का टाइम फॉर्म निकलने का होता है, आपको मिलता है फॉर्म फिलिंग करने का एक महीने का टाइम मिलता है। उसके बाद फिर आपका देखिए आता है उसमें एडमिट कार्ड वगैरह आता है, यानी कि ये 2 से 3 महीने का प्रोसेस है। अगर मैं फिर भी मान लूँ इस मंथ से, तो फिर भी आपका जो EXAM है वो नेक्स्ट ईयर के हाफ क्वार्टर में जाएगा, यानी कि आप मान लीजिए मार्च अप्रैल तक जाएगा। लेकिन फिर भी देखिए अगला साल जो है उसमें आपका जून 2023 का, दिसंबर 2023 का फिर से 2 सेशन पेंडिंग है, यानी कि कुल मिला के हमारे 3 सेशन हैं, दिसंबर 2022, जून 2023, दिसंबर 2023। UGC NET देखिए हमेशा साल में 2 ही EXAM करवाता है, 3 EXAM नहीं करवाता। ये यूजीसी ने देखिए इसकी जो एक्ट के अंदर है कि वो हमेशा 2 ही EXAM कंडक्ट करवाएगा, 3 EXAM कंडक्ट नहीं करवाएगा, ठीक है। तो उसको क्या करना है, आप देखिए यहाँ पे पढ़ सकते हैं, UGC is conduct twice every year, यानी कि यूजीसी का जो EXAM है हर साल 2 बार होता है। अब देखिए क्या है यहाँ पे कि एक सेशन फिर से मर्ज होगा दिसंबर 2022 का, जून 2023 का, ये एक सेशन फिर से मर्ज हो जाएगा। अगर ये टाइम पे हो गया तो आपका दिसंबर 2023 का सेशन टाइम पर हो जाएगा। तो मान लीजिए दिसंबर 2022 जून 2023 का सेशन मर्ज होके आपका जो सेशन है वो MAY/JUNE में जाएगा, ठीक है। MAY/JUNE में मान लीजिए चला गया, उसके बाद दिसंबर वाला एग्ज़ाम अपने आप अपने टाइम पे होगा। मान लीजिए अगर आपका दिसंबर 2022 जून 2023 एग्ज़ाम फिर से सितंबर अक्टूबर में चला गया, जिस पर जिससे ऐसा भी हुआ था इस बार, है ना, ऐसा भी पहले मई में होना था, फिर इस बार अक्टूबर में हुआ। अगर फिर से ऐसा हुआ तो फिर हर साल एक ही आपका एग्ज़ाम होगा। खैर मैं बात करता हूँ यहाँ पे मेन बात की कि जो आप नए सेशन की वेट कर रहे हैं तो आपका एग्ज़ाम कब होगा। देखिए अभी दिसंबर 2022 जून 2023 का एग्ज़ाम इकट्ठा होगा, तो अभी आपके पास छः महीने पड़े हैं। अगर मैं आपसे बोल दूँ बाकी चैनल की तरह कि आपका फरवरी में एग्ज़ाम है, मार्च में एग्ज़ाम है, तो आप टेंशन में आ जाएंगे। तो टेंशन में आपके दो तीन महीने निकलेंगे, आपकी तैयारी अच्छी नहीं हो पाएगी। तो आप फ्री हो जाइए, आपकी जो तैयारी है आप अच्छे से करिए, आपका जो एग्ज़ाम है वो जून तक ही होगा। रही बात आपके एप्लीकेशन फॉर्म की, तो वो आपका फरवरी या मार्च में एप्लीकेशन फॉर्म निकलेगा, उसके बाद फिर आपका एडमिट कार्ड आएगा, तो ईज़िली जून तक आपका या मई या जून तक आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। तो आपके पास छः सात महीने हैं, आप अच्छे से तैयारी करिए। तो ज्वाइन करिए हमारा नया बैच जो कि ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है PAPER 1 के लिए, और पेपर 2 के नोट्स के लिए आप हमें संपर्क कर सकते हैं। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।